Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सैकेंड ग्रेड के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में। तो इन क्वेश्चनों का आप लास्ट तक देखना, साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करना। आज का पहला क्वेश्चन है, पंद्रह सौ उनचास में जालोर विजय के समय मालदेव की सेना का नेतृत्व है वो किसने किया था? पंद्रह सौ उनचालीस में जालोर विजय के समय मालदेव की सेना का नेतृत्व किसने किया था? ए ऑप्शन है वीरमदेव, बी ऑप्शन है चंद्रसेन, सी ऑप्शन है राठौड़ बिंदा और डी ऑप्शन है मालदेव। तो इसका सही आंसर हो जाएगा राठौड़ बिंदा, सी ऑप्शन सही होगा। पंद्रह सौ उनचालीस में जालोर विजय के समय मालदेव की सेना का नेतृत्व राठौड़ बिंदा ने किया था, सी ऑप्शन सही होगा। अगला है जसवंत सिंह की मृत्यु कब हुई थी? जसवंत सिंह की मृत्यु है वो कब हुई थी? ए ऑप्शन सोलह सौ अट्ठासी, बी ऑप्शन सोलह सौ तिरानवे और सोलह सौ तिरासी सी ऑप्शन है, डी ऑप्शन है सोलह सौ अठहत्तर। तो इसका सही आंसर है सोलह सौ अठहत्तर में जसवंत सिंह की मृत्यु सोलह सौ अठहत्तर में हुई थी। अगला है जसवंत सिंह का राज्याभिषेक सोलह सौ अड़तीस में कहाँ हुआ था? जसवंत सिंह का राज्याभिषेक सोलह सौ अड़तीस में कहाँ पर हुआ था? A option Sojat, B option Agra, C option Pali और डी ऑप्शन है जोधपुर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आगरा। जसवंत सिंह का राज्याभिषेक है वो सोलह सौ अड़तीस ईस्वी में आगरा में हुआ था। बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसका निर्माण अजीत सिंह ने नहीं करवाया था? इनमें से किसका निर्माण है वो अजीत सिंह ने नहीं करवाया था? A option Fateh Mahal, B option Ghanshyam Mandir, C option Jaswant Smarak और डी ऑप्शन है जाना सागर। तो इसका सही आंसर है वो है जाना सागर। जाना सागर का निर्माण अजीत सिंह ने नहीं करवाया था। अजीत सिंह ने फतेह महल और घनश्याम मंदिर, जसवंत स्मारक बनाए थे, लेकिन जाना सागर नहीं बनवाया था। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला है पंद्रह सौ अड़तीस में मालदेव ने बीरमदेव को पराजित कर कहाँ अधिकार कर लिया था? पंद्रह सौ अड़तीस में मालदेव ने वीरमदेव को पराजित करके कहाँ पर अधिकार किया था? तो ए ऑप्शन है सिवाना, बी ऑप्शन है रायपुर, सी ऑप्शन है जालोर और डी ऑप्शन है अजमेर व मेड़ता। तो अजमेर व मेड़ता में मालदेव ने बीरमदेव को पराजित किया था और बीरमदेव अजमेर मेड़ता में थे, उनको पराजित करने के बाद में अजमेर मेड़ता पर अधिकार कर लिया था। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है अजीत सिंह को कालिंद्री में किसके संरक्षण में रखा था? अजीत सिंह को कालिंद्री में किसके संरक्षण में रखा था? A option Jagannath, B option Ishwardas, C option Mukund Das और डी ऑप्शन है दुर्गादास। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मुकुंद दास, सी ऑप्शन इसका सही होगा। अजीत सिंह को कालिंद्री में उसके मुकुंद दास संरक्षण में रखा था। अगला है गज सिंह ने अपना उत्तराधिकारी किसे बनाया था? गज सिंह ने अपना उत्तराधिकारी है वो किसे बनाया था? A option Jaswant Singh, B option Ajit Singh, C option Sur Singh और डी ऑप्शन है अमर सिंह। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जसवंत सिंह, ए ऑप्शन सही होगा। गज सिंह ने अपना उत्तराधिकारी जसवंत सिंह को बनाया था।
अगला है राव चंद्रसेन की मृत्यु कब हुई थी? राव चंद्रसेन की मृत्यु कब हुई थी? ए ऑप्शन है पंद्रह सौ पचासी ईस्वी को, बी ऑप्शन है पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी को, सी ऑप्शन है पंद्रह सौ इक्यासी ईस्वी को, डी ऑप्शन है पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी को। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पंद्रह सौ इक्यासी ईस्वी को राव चंद्रसेन की मृत्यु हुई थी। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला है जोधा की मृत्यु के उपरांत मारवाड़ का शासक कौन बना था? जोधा की मृत्यु के बाद में मारवाड़ का शासक कौन बना था? A option Ranmal, B option Satal, C option Suja और डी ऑप्शन गंगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सातल, बी ऑप्शन सही होगा। जोधा की मृत्यु के बाद में मारवाड़ का शासक सातल बना था। अगला है दुर्गादास की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? दुर्गादास की मृत्यु है वो कहाँ पर हुई थी? ए ऑप्शन रामपुरा में, बी ऑप्शन जोधपुर में, सी ऑप्शन उज्जैन में, डी ऑप्शन मेवाड़ में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उज्जैन। दुर्गादास की जो मृत्यु है वो उज्जैन में क्षिप्रा नदी के पास हुई थी। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, मालदेव ने सिवाना के डूंगर जी को कब पराजित किया था? मालदेव के सिवाना के जो डूंगर जी थे उनको कब पराजित किया था मालदेव ने? तो ए ऑप्शन है पंद्रह सौ तैंतीस ईस्वी, बी ऑप्शन पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी, सी ऑप्शन है पंद्रह सौ अड़तीस ईस्वी और डी ऑप्शन है पंद्रह सौ तीस ईस्वी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पंद्रह सौ अड़तीस ईस्वी को मालदेव ने सिवाना के डूंगर जी को पंद्रह सौ अड़तीस में पराजित किया था। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, अकबर ने मोटा राजा उदय सिंह को कालिज खां के साथ कहाँ पर, कहाँ का प्रशासन नियुक्त किया था? अकबर ने मोटा राजा उदय सिंह को कालिज खां के साथ कहाँ का प्रशासन नियुक्त किया था? A option Amer, B option Chittor, C option Golconda और डी ऑप्शन लाहौर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा लाहौर का। अकबर ने मोटा राजा उदय सिंह को कालिज खां के साथ में लाहौर का प्रशासन है वो नियुक्त किया था। डी ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है, मोटा राजा उदय सिंह के बाद जोधपुर का शासक कौन बना था? A option Ganga Singh, B option Jaswant Singh, C option Gaj Singh, D option Sur Singh. तो इसका सही आंसर हो जाएगा सूर सिंह। मोटा राजा उदय सिंह के बाद में जोधपुर का शासक बना था सूर सिंह। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सुजा के समय बीकानेर के कौन से शासक ने मारवाड़ पर हमला किया था? सुजा के समय बीकानेर के कौन से शासक ने मारवाड़ पर हमला किया था? A option Bika, B option Kalyanmal, C option Jaitsi, D option Lunkaran. तो इसका सही आंसर हो जाएगा बीका। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, मालदेव ने राठौड़ के दौलत खां को 1533 ईस्वी के कौन से युद्ध में पराजित किया था? मालदेव ने राठौड़ जो नागौर के दौलत खां हैं उसको 1533 में कौन से युद्ध में पराजित किया था? ए ऑप्शन धर्मत का युद्ध, बी ऑप्शन हीराबाड़ी का युद्ध, सी ऑप्शन हरमाड़ा के युद्ध और डी ऑप्शन है सिवाना का युद्ध। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन हीराबाड़ी का युद्ध। मालदेव ने नागौर के दौलत खां को 1533 में हीराबाड़ी के युद्ध में पराजित किया था। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राव मालदेव के पुत्र मोटा राजा उदय सिंह चंद्रसेन के मध्य कौन सा युद्ध हुआ था? राव मालदेव के पुत्र था मोटा राजा उदय सिंह व चंद्रसेन के मध्य कौन सा युद्ध हुआ था?
ए ऑप्शन तुंगा का युद्ध, बी ऑप्शन दोराई का युद्ध, सी ऑप्शन लोहावट का युद्ध, डी ऑप्शन डंका का युद्ध। तो इसका सही आंसर हो जाएगा लोहावट का युद्ध। सी ऑप्शन सही होगा, सही ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है, चंद्रसेन की मृत्यु के उपरांत अकबर ने किस जोधपुर शासक किसे जोधपुर का शासक बनाया था? चंद्रसेन की मृत्यु के बाद में अकबर ने जोधपुर का शासक किसे बनाया था? ए ऑप्शन मोटा राजा Uday Singh, B option Ram Singh, C option Sur Singh, D option Salim Singh. तो इसका सही आंसर हो जाएगा मोटा राजा उदय सिंह, ए ऑप्शन इसका सही होगा। तो आज के क्वेश्चन आपको कैसे लगे कमेंट में ज़रूर बताना, साथ ही इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। आपको इसी चैनल पर शिक्षक भर्ती से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन मिलते रहेंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल सेलेक्ट कर ले ताकि आपको सबसे पहले क्वेश्चन मिल जाए। Thanks for watching, आपका दिन शुभ हो।